भारत में 70 लाख से ज़्यादा हेल्थ वर्कर्स और कोरोना फ्रंटलाइन वॉरियर्स का वैक्सीनेशन हो चुका है, लेकिन ये देश की आबादी का एक परसेंट से भी कम है। इसराइल की बात करें तैंतीस फीसदी, एक चौथाई आबादी ब्रिटेन की भी ऐसी है जहां वैक्सीनेशन हो चुका है, फिर भी इन देशों में कोरोना के नए मामलों में कमी नहीं आ रही। इसकी वजह है नया strain, UK strain, Brazil, South Africa, ऐसे कई देश हैं जहां पर नया नया स्ट्रेन आ रहा है। स्ट्रेन को समझ लीजिए, स्ट्रेन का मतलब ये है कि जब मॉड्यूलेशन होगी कोविड नाइन्टीन वायरस में और वो इतनी होगी कि अलग स्ट्रेन बन जाए, अगर बहुत ज़्यादा होगी तो ड्रिफ्ट की जगह शिफ्ट हो सकता है। आईजीआईबी की लेबोरेटरी में हम मौजूद है, सीएसआईआर की बहुत बड़ी लेबोरेटरी है और यहाँ पर दिन रात काम चलता है ये पता करने के लिए कि स्ट्रेन कितना फैला है। और पहले जहाँ स्ट्रेन का पता लगाने में चार दिन लगते थे, अब यहाँ पर एक नई तकनीक विकसित की गई है जिससे एक दिन का वक्त लगता है। यानी आप सोच सकते हैं कि 50-60 गुना जल्दी काम हो जाएगा और जितनी जल्दी पता चलेगा उतना जल्दी बेहतर है देश के लिए, ताकि नया स्ट्रेन भारत में ना फैल पाए। क्योंकि सीरो सर्वे में बताया गया कि सत्तर फीसदी भारतीय ऐसे हैं जिन्हें अभी कोविड हुआ नहीं है, उनके अंदर एंटीबॉडी है नहीं, लिहाजा उस आबादी को बचाना बेहद ज़रूरी है वैक्सीनेशन के दौर में भी। देवज्योति जी हमारे साथ बात करने के लिए सीनियर साइंटिस्ट है। सर, किस तरीके की ये टेक्नोलॉजी है और जो रे आपने बात की, क्या ये सत्यजीत रे से जुड़ा हुआ है?
सही बात है। तो ये एक्चुअली टेक्नोलॉजी जो है इसका नाम हमने रखा है रैपिड वेरिएंट एसे। इसके पहले हमने एक लॉन्च किया था Feluda F N Cas nine editor linked detection assay. तो आप मान सकते हैं अगर फेलूदा कोविड को डिटेक्ट कर सकता है, फेलूदा की जो सृष्टा है यानी कि रे, वो कोविड के छुपे हुए अंदर वेरिएंट जो है उसको डिटेक्ट कर सकते हैं। तो ये डेवलपमेंट लास्ट मंथ में हुआ है, यहाँ के जो स्टूडेंट्स और साइंटिस्ट है उन लोगों ने किया है मोस्टली। तो इसमें क्या होता है कि जैसे आपने आपको अगर दिखेगा यहाँ पे दो स्ट्रिप्स है और स्ट्रिप में अगर ये ये जो बैंड है इससे हमें पता चल रहा था पहले फेलूदा में कि ये जो बैंड स्पेसिफिक है अगर, तो वो आपको पता है, बताएगा कि कोविड पॉजिटिव सैंपल है या नहीं। अभी हमने इसको थोड़ा सा मॉडिफाई करके जो रे प्लेटफॉर्म है उस पर हम ऐसे बना रहे कि ऐसे दो स्ट्रिप्स होंगे जिसमें अगर दोनों में ऐसे बैंड्स आएंगे तो ये पता चलेगा कि उनमें ना सिर्फ कोविड प्रेजेंट है बट उसमें वेरिएंट का एक सिग्नेचर मौजूद है। इस केस में इस वेरिएंट सिग्नेचर का नाम है N five zero one Y mutation, जो कि जो साउथ अफ्रीकन, जो ब्रिटिश और जो ब्राज़ीलियन स्ट्रेन्स सब में वो वेरिएशन मौजूद है। तो हमें उम्मीद है कि ये पूरा जो आर एन ए से जो स्ट्रिप तक जो टोटल टाइम है ये अप्रॉक्सीमेटली आपका सत्तर मिनट में आ जाता है। इसका जो दूसरा टेक्निक है जो अभी सब जगह पे कर रहे हैं लोग, वो सीक्वेंसिंग होता है और सीक्वेंसिंग तीन चार दिन का काम होता है, उसमें बहुत सारा डेटा जनरेटेड होता है, उसको एनालाइज करने के लिए लोग होते हैं और वो एक डायग्नोस्टिक टेक्नोलॉजी नहीं है, वो सिर्फ इंडिया में पाँच छः जगह पे ही अभी ये यूके स्ट्रेन का सीक्वेंसिंग हो रहा है। तो इससे हमें उम्मीद है कि हम फर्स्ट पास में डिटेक्ट कर सकते हैं कि किसको किसको ये म्यूटेशन है।
तो नेजल नेजल से लेते हैं सैंपल, कैसे होता है, क्या पूरा?
और सैंपल सेम रहता है जैसे आपका Q R T P C R होता है वैसे ही रहता है। जो ओरोफेरेंजियल नेजल सैंपल सलाइवा कुछ कुछ देशों में लेते हैं, उसके बाद उसको प्रोसेस करते हैं, वो आरएनए सैंपल को डीएनए बनाते हैं, फिर डीएनए में पीसीआर करके उसके बाद ये डिटेक्शन इस प्रोसीडियर में आता है, जो भी फिर जो क्रिस्पर बेस्ड टेक्नोलॉजी से ये आता है।
तो अगर इसकी कीमत की बात करें, कितनी कीमत इसकी होगी, किस तरीके से किया जाए?
अभी तो हमने इसका पूरा कमर्शियल वाला सेटल नहीं हुआ है, उस पे, पे बातचीत चल रहा है कि कैसे इसको करें। जब ये एक फाइनल प्रोडक्ट रूप में आएगा तब इसका कीमत जो भी है वो पता चलेगा।
तो लगता है कि जो जीनोम सीक्वेंसिंग थी उससे तो कंपेरेटिवली कम ही हो।
जीनोम सीक्वेंसिंग जो है वो बहुत ही एक्सपेंसिव एक टेक्नोलॉजी है। उसमें अप्रॉक्सीमेटली आपको जो रिएजेंट कॉस्ट ही है वो हज़ारों में होता है। उसके बाद आपका man power, physical data storage जो भी है बहुत कॉम्प्लिकेटेड, जो सीक्वेंसिंग मशीन है वो इटसेल्फ बहुत महंगा होता है। तो उसके कंपैरिजन में तो ये कुछ भी नहीं है, ये तो सही सही सी बात है, क्योंकि ये रिएजेंट कॉस्ट भी बहुत कुछ कुछ बहुत ही कम अमाउंट में होता
और पोर्टेबल भी रहेगा कि कहीं भी जा सकते हैं हिंदुस्तान में, छोटे शहरों में भी।
है। इसका पॉसिबिलिटी है, पोर्टेबिलिटी तो डेफिनेटली है। आ, मतलब आ, ये सीक्वेंसिंग जैसे बड़े लैब का ज़रूरत नहीं पड़ेगा, छोटे लैब्स में या अगर क्लोजर टू होम जैसे कोई मोबाइल वैन वगैरह, इसमें भी ये कर सकते हैं।
अगर आप बता सके कि थोड़ा सा दिखा करके यहाँ पर कि कैसे स्ट्रिप्स के थ्रू आप पता करेंगे।
हाँ,
एक सेकंड कट कर दीजिए भाई। अच्छा फ़ोन आ रहा था ना इसलिए कट करने का।
अच्छा।
हाँ,
आ, जो होता है यहाँ पे क्या है कि जब हमारा कोई सैम हाँ मैं बता देता हूँ, जो जब सैम्पल्स आता है हमारे पास, वो सैम्पल्स एक वीटीएम में आता है, उससे आरएनए निकालते हैं, आरएनए एक्सट्रैक्शन होता है।
थोड़ा अगर लेबोरेटरी मशीन्स के थ्रू।
जनरली वो एक स्पेसिफिक एरिया में होता है, बीएसएल टू एरिया में।
हम्म
आ, फिर वो आरएनए लैब में आता है और फिर आरएनए का हम एक आरटीपीसीआर रिएक्शन करते हैं, रिवर्स ट्रांसक्रिप्शन पीसीआर, ना कि रियल टाइम पीसीआर, क्योंकि रियल टाइम पीसीआर में आ, अभी भी उतना एक उत, उतना आ, क्या बोलते हैं एक्यूरेसी नहीं है कि डिटेक्शन कर सकते वेरिएंट को।
हम्म एक्यूरेसी कम।
तो हम रिवर्स ट्रांसक्रिप्शन पीसीआर से आरएनए को डीएनए बनाते हैं इस टाइप के एक इंस्ट्रूमेंट में, जहाँ पे हम अगर इसको दिखाएंगे ऐसे ट्यूब्स रख देते हैं इस पीसीआर, इसमें इसको बोलते हैं नॉर्मल थर्मल साइक्लर। और ये इसमें जो पीसीआर रिएक्शन होता है उसमें आरएनए से डीएनए बनता है और उसका एम्पलीफिकेशन होता है। जब आरएनए से डीएनए बन के एम्पलीफिकेशन हो जाता है तब उसमें हम आ, एक बैक्टीरियल एंजाइम जो जिसको बोलते हैं कैस नाइन, आपको ने शायद सुना होगा क्रिस्पर सिस्टम को नोबेल प्राइज़ भी मिला था लास्ट ईयर, तो वो सिस्टम हम उसमें डालते हैं। और ये एक स्पेसिफिक कैस प्रोटीन है जो हमने यहाँ पे लास्ट दो तीन साल में काफ़ी कैरेक्टराइज किया।
उससे हम वो वायरल वायरस का जो सिग्नेचर है उसको पकड़ते हैं और उसको ये भी बोल देते हैं कि आप अगर इसमें वाइल्ड टाइप स्ट्रेन है जिसमें म्यूटेशन नहीं है तो उसका एक टाइप का रीड आउट दो, और अगर इसमें एक वेरिएशन है या सिग्नेचर कुछ और है तो आप दूसरे टाइप का रीड आउट।
तो इसमें एल्गोरिदम काम करती है, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस काम करती है, कैसे ये पता
आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस आप काम में ला सकते हैं दो जगह पे। एक होता है जब आप डिज़ाइन कर रहे हो कि क्या सिग्नेचर को आपको पकड़ना है उस लेवल पे, और दूसरा होता है कि अगर आप ये जो जो बैंड आता है इस बैंड को आप एक स्मार्टफोन से खींचो पिक्चर, तो आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के सहायता से आप उसको एक ऑटोमेटेड इमेज प्रोसेसिंग करके रिजल्ट दे सकते हो। तो ये सब हम लोगों ने इम्प्लीमेंट किया है यहाँ पे, ये एक एंड टू एंड जो भी है। और एंड में आपको ये पता चल जाएगा फर्स्ट पास में कि कितने ऐसे सैम्पल्स हैं जिसमें ये म्यूटेशन प्रेजेंट है।
तो इसमें एक सवाल ये भी उठता है कि नए नए म्यूटेशंस आ रहे हैं, ब्रिटेन के बाद हमने साउथ अफ्रीका देखा, ब्राज़ील देखा, तो अगर कोई नया म्यूटेशन आ गया तो कैसे पता करेंगे?
ये जो सिस्टम है इसका एक खूब खासियत यह है कि जैसे मैं आपको हाँ, कहता हूँ कि ये 501Y म्यूटेशन पे हमने काम स्टार्ट किया है जनवरी की फर्स्ट वीक में, तो with in two to three weeks हमने एक टेस्ट इसको डेवलप कर पाया कि वेरिएंट को डिटेक्ट कर सकते हैं। इसमें हमारा उतना ज़्यादा उसका क्रेडिट नहीं है, पर जो सिस्टम हम यूज़ करें वो इतना फ्लेक्सिबल है कि नए नए म्यूटेशंस को भी बहुत जल्दी से डिटेक्ट कर सकते हैं। तो ये डेफिनेटली इस पूरा सिस्टम क्रिस्पर सिस्टम का खासियत है और हमें उम्मीद है कि अगर नया म्यूटेशंस भी आएगा हम इसी तरीके से उसको अडेप्ट करके उसको डिटेक्ट कर सकते हैं।
तो ये ड्रिफ्ट में भी काम आएगा और अगर शिफ्ट देखने को मिलता है आगे भविष्य में उसमें भी काम आएगा।
एकदम एकदम नए म्यूटेशंस जो भी हो उसको हम जल्दी से उसको खोज के, अगर मतलब सीक्वेंसिंग का ऑल्टरनेटिव नहीं है क्योंकि सीक्वेंसिंग डिस्कवर करता है नए वेरिएंट्स और डायग्नोस्टिक्स उसको खोजता है पेशेंट्स के अंदर, ताकि वो पेशेंट्स को अप्रोप्रिएटली हम क्वारंटाइन और आइसोलेट कर सकते हैं या उनको स्टडी कर सकते हैं और म्यूटेशंस के लिए।
न्यूज़ नेशन न्यूज़ स्टेट को वक्त देने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया। चलिए, न्यूज़ नेशन न्यूज़ स्टेट अकेला ऐसा चैनल है जिसे यहाँ पर इस लेबोरेटरी में आने की अनुमति मिली है, जो वर्ल्ड क्लास फैसिलिटी के साथ एक नया तरह का सिस्टम बनाया गया है। जो काम पहले 48 घंटे में होता था अब वो महज 70 मिनट में हो जाता है। यानी 70 मिनट में अगर कोई व्यक्ति कोविड पॉजिटिव है तो ये पता चल जाएगा कि वो ब्रिटेन, साउथ अफ्रीका, नाइजीरिया या ब्राज़ील जैसे किसी स्ट्रेन से तो नहीं है जो भारत में भी बहुत ज़्यादा नहीं फैले हैं। एक बहुत बड़ा ब्रेक थ्रू इसे माना जा सकता है वैज्ञानिक जगत में, ना सिर्फ भारत के लिए बल्कि जो सभी थर्ड वर्ल्ड कंट्रीज हैं उसके लिए भी एक उदाहरण है। वीडियो जर्नलिस्ट सिद्धार्थ के साथ Rahul Dabas, news nation, Delhi. Video journalist Siddharth के साथ राहुल डबास, न्यूज़ स्टेट, दिल्ली।